नमस्कार मित्रों, मैं हूं Astro Ravi Shankar और आज के लाइव सेशन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज समय का अभाव होते इधर उधर की बात ना करता हूँ, मैं सीधे ही पिछले लाइव सेशन के अपने जो प्रश्न में हमारे मैं जिनके जवाब नहीं दे पाया था, और मेरी हमेशा कोशिश रहती है कि नेक्स्ट जो भी सेशन हो उसमें पिछले सेशंस के जो अनआंसर्ड आपके क्वेश्चंस रह गए हैं उनकी क्वेरीज का सारा जवाब मैं दूँ। और उसी को फॉलो करते हुए काजल जटोलिया का देखिए प्रश्न था, अब ये अपनी मैरिज से रिलेटेड और प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड। तो काजल जी आपका 20 जून 2020 से जैसे डेट आ रही है से लेके 19 फरवरी 2023 तक, अभी 20 जून जो आने वाला है इसमें आपका बहुत अच्छा देखिए मुझे लग रहा है समय स्टार्ट होने वाला है, तो निश्चय ही कुछ ना कुछ अच्छा ज़रूर होगा उसमें। और क्योंकि ये योग आगे भी बना हुआ है 19 फरवरी 2023 तक, तो मुझे लग रहा है कि 20 जून के बाद आपकी ये प्रोफेशनल कुछ तरक्की आगे मुझे और आने वाले टाइम में नज़र आ रही है। और आप मैरिज भी अगर प्लान करें तो 20 जून 2020 से लेके 19 फरवरी 2023 ये जो अनुकूल समय है इसके बीच में करेंगे तो परमात्मा ज़रूरी कुछ अच्छा रिजल्ट इसमें ज़रूर देगा। और मांगलिक देखिए योग है क्योंकि कुंडली में, तो एक तो गुस्से पे थोड़ा काबू रखें अपना, अपना पानी का इंटेक हमेशा ज़्यादा रखें, प्लस नमक आप कम उसका इस्तेमाल कीजिए, और तामसिक भोजन या मिर्च मसाला ज़्यादा आपको ज़्यादा नहीं सूट करेगा वो। तो इस चीज़ को आप देखिए, इस चीज़ पे कंट्रोल लेके आएंगे तो आपको निश्चय ही कुछ और अच्छे रिजल्ट दिखने को मिलेंगे। और जब भी आप अपना विवाह प्लान करें तो मांगलिक दोष का उपाय मेरा ऐसा मानना है उसको ज़रूर आप उसको उपाय उसका कर लीजिएगा और मांगलिक से ही शादी करने की कोशिश कीजिएगा। बाकी डिटेल में अगर आप और कुछ ज़्यादा पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं। तो ये बात मैं यहीं पर ही इसका विराम करता हूँ। राखी अरोड़ा जी का प्रश्न था अपने भाई ब्रदर ललित के बारे में, इन्होंने पूछा था मुझसे, और कुछ का, काम काज से रिलेटेड उनकी प्रॉब्लम रहती है। और एक तो देखिए राखी जी, ललित जी मंगलिक हैं ये, और दूसरा मंगल के व्रत इनको बोलिए रखें, उसमें नमक का सेवन नहीं किया जाता। और अगर ये एक मीन मुक्ता या जिसको माछ मनी बोलते हैं, अगर ये डाल लेते हैं तो प्रोफेशन में जो इंस्टेबिलिटी इनको बार बार आती है उस इंस्टेबिलिटी को हटाने में इसमें बड़ी ज़बरदस्त मदद उनको मिलेगी। तो ये इनके हाथ से ये उपाय ज़रूर कराएं, माछ मनी इनको धारण करवाएं सोमवार के दिन, चांदी के लॉकेट में बनेगी है। और गणेश जी की आरती ये नियमित रूप से इसको हर रोज़ इसको पढ़ा करें। अगर जितनी ये गणेश जी की आरती पढ़ेंगे इनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और एक उपाय केतु का इनके हाथ से ज़रूर करवाना, और मंगलवार के दिन तिल लेने हैं, काले तिल और सफ़ेद तिल इक्वल क्वांटिटी में हो दोनों, और उसको मिक्स करके आप इसको चलते पानी में इसको बहा देंगे तो ये बहुत अच्छा रहेगा इनके लिए। और थोड़ी सी जौ लेके, और थोड़ी सी जौ जैसे आप अगर आप लेते हैं उसको काले कपड़े में रुमाल के बराबर होता है जो, उसमें उसको बांध लेंगे, अपना हाथ लगा देंगे उसको, और शनिवार के दिन किसी अपने घर में किसी भारी वस्तु के नीचे उसको दबा देंगे। तो इस तरीके से आप कीजिएगा तो आपको निश्चित ही अच्छे रिजल्ट आने स्टार्ट हो जाएंगे।
सहेब शिल्पी सरकार ने ये प्रश्न एक्चुअली पूछा, इसमें समझ नहीं आ रहा उन्होंने लिखा क्या है। पिछला एक प्रश्न मैं ले रहा हूँ अभी एक व्यूअर का, उन्होंने पूछा था कि एक अच्छे एस्ट्रोलॉजर के क्या ट्रेट्स होने चाहिए। आई थिंक वो एक स्टूडेंट हैं एस्ट्रोलॉजी के। और देखिए एक चीज़ मैं बताऊँ कि किसी भी चीज़ में अगर आपको पारंगत होना है, खाली मैं एस्ट्रोलॉजी की बात ही नहीं कर रहा, तो सबसे पहले उस सब्जेक्ट की नॉलेज आपको डीप होनी चाहिए और उस सब्जेक्ट की अगर आप उस सब्जेक्ट का गहन अध्ययन करेंगे तो आप एक टाइम में आके फिर ऐसा आएगा पारंगत हो जाएंगे उसके अंदर। तो एस्ट्रोलॉजी भी ऐसा एक बड़ा गुड सब्जेक्ट है और जिसकी देखिए बहुत कठिन तपस्या करनी पड़ती है, प्रैक्टिस करनी पड़ती है और तजुर्बे से बढ़ के देखिए कोई चीज़ नहीं होती। जब आप डेली क्लाइंट्स डील करते हैं, लोगों से की कुंडली वगैरह देखते हैं आपको, तो काफ़ी चीज़ें तब भी समझ आती हैं। लेकिन उससे पहले उसके जो भी एस्ट्रोलॉजी के सिद्धांत हैं, किसी गुरु को आप धारण करके उनके सानिध्य में इसको सीखें पहले। और एक चीज़ और है यहाँ पे कि सब्जेक्ट का अगर एस्ट्रोलॉजी का अध्ययन कर लिया वो एक अलग चीज़ है, लेकिन किसी भी बात की प्रिडिक्शन करने के लिए, किसी भी बात की भविष्यवाणी करने के लिए आपकी सिक्स सेंस का ग्रूम्ड होना, यानी कि आपकी सिक्स सेंस छठी इंद्री जागृत होना बड़ी ज़रूरी है। तो आपकी सेंसिंग पावर, आपकी इंट्यूशन पावर है जो, ये जब तक इसमें एक्टिव नहीं होगी तो हो सकता है सारी चीज़ों का आपका ज्ञान रखने के बावजूद भी आप कई बार नहीं प्रेडिक्ट कर पाते, क्योंकि कई बार क्या होता है एस्ट्रोलॉजी में भी कई बार आपको इनपुट डेटा गलत मिल जाता है, तो वहाँ पे सिक्स सेंस काम करती है। और एस्ट्रोलॉजी के साथ साथ अलग और मोडेलिटीज़ हैं, उनकी भी हेल्प लेनी पड़ती है। न्यूमरोलॉजी होगी, जैसे पामिस्ट्री होगी, हस्तरेखा होगी, फेस रीडिंग होगी, सामुद्रिक शास्त्र हो गया, शगुन शास्त्र हो गए, इन सारों की हम जब एक पूरी हर चीज़ में पारंगत होते हैं तो तब एक कंप्लीट एस्ट्रोलॉजर बनता है। लेकिन इंट्यूशन पावर बड़ी ज़रूरी है उसके लिए जगाने के लिए, और इंट्यूशन पावर उसी इंसान की तेज़ होती है जिसका आज्ञा चक्र जो जागृत होता है। और ये कुछ विशेष जब आप योग की क्रियाएं करते हैं, मेडिटेशन करते हैं, साधना करते हैं, तो ये एक्टिव होता है। और गुरु की कृपा इसमें देखिए, हर चीज़ में गुरु की कृपा, हर सक्सेस में एक साधक के लिए गुरु की कृपा का होना बड़ा ज़रूरी है। गुरु ही उसका मार्ग आगे के लिए प्रशस्त करता है। तो गुरु की खोज ज़रूर करें। और अगले जो हमारे व्यूअर थे उनका यही प्रश्न था कि गुरु की खोज कैसे करें। देखिए, पहली बात तो ये कि सदगुरु हमारे जो भी हम बनाते हैं तो हम कोई नहीं होते कि हमारी इतनी औकात नहीं, इतनी बिसात नहीं कि हम उनकी खोज करें। पहले तो हमें उस लायक बनना पड़ेगा कि हमें कोई गुरु मिले। तो यहाँ पे क्या होता है, बेसिकली लॉ ऑफ अट्रैक्शन लगता है। लॉ ऑफ अट्रैक्शन क्या कहता है कि कोई कोई भी चीज़ आपको लाइफ में अगर मिल रही है, चाहे कोई रिलेशन हो, या कोई वस्तु हो या आपकी ज़िंदगी के हालात हों, सर्कमस्टेंसेज हों, वो इस पर डिपेंड करते हैं कि आप किस फ्रीक्वेंसी पे खुद वाइब्रेट कर रहे हैं। पहले आप क्या इमोशंस रख रहे हैं, आपका मेंटल खुद का स्टेट क्या है, आपका, आपकी खुद की अवेयरनेस कितनी है, आपका अपना इमोशनल स्टेट कहाँ पर है। तो जिस पे, जिन, जिस फ्रीक्वेंसी पे, जिन चीज़ों पे, जिन ट्रेट्स पे आप वाइब्रेट करते हैं, आप उस फ्रीक्वेंसी पे जितना रहेंगे उसी फ्रीक्वेंसी मैचिंग चीज़ें हमारी लाइफ में आती हैं। तो गुरु की प्राप्ति, सदगुरु की प्राप्ति एक बहुत बड़ी चीज़ होती है। तो उस तरीके से पहले हमें उस लायक बनना पड़ता है, अपने आप को ग्रूम करना पड़ता है उस तरीके से, तो गुरु की प्राप्ति होती है। जब आप अपने ऊपर वर्कआउट करेंगे तो जो सदगुरु होंगे वो अपने आप को अपने आप ही खोज लेंगे, क्योंकि जो पहुँचे हुए गुरु होते हैं, जो अच्छी स्टेज के गुरु होते हैं, जो ऊंचे संत होते हैं, अति से बड़े पुरुष होते हैं, वो भी अच्छे साधक को ढूंढते रहते हैं ताकि मानवता का कल्याण आगे वो कर सकें उनके थ्रू। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, हमें पहले उस लायक बनना है, तब गुरु की, फिर हम गुरु अपने आप आ जाते हैं, अपने आप प्रकट हो जाते हैं लाइफ में। ये ध्रुव जी का क्वेश्चन है कि प्रेजेंट सिनेरियो में what do you think would be China's future. देखिए चाइना का एक बात आप आज की आप डेट भी नोट कर लीजिए, टाइम भी नोट कर लीजिए कि China is about to have a very tough time ahead. China को हर तरीके से हो सकता है इकोनॉमिकली भी या कुछ मिलिट्री वॉर के ऐसे चांसेस उसके बन जाएं, और चाइना हो सकता है आने वाले टाइम में काफ़ी बहुत डाउन चला जाए और कहीं उसका विध्वंस ही ना हो जाए। तो इस तरीके की प्लानिटरी पोजीशन भी आगे जाके बनेगी, उसके ऊपर हम Videos अलग एक बनाएंगे, अलग मैटर है वो। लेकिन चाइना का टाइम आगे बहुत ख़राब आने वाला है, ये मैं आपको आज गारंटी दे देता हूँ इस चीज़ की। साहेब शिल्पी सरकार ने पूछा कि उनका टाइम कब अच्छा होगा और ख़राब चल रहा है। देखिए एक चीज़ मैं बता दूं कि पहले अपने माइंड में ये हमेशा बिठा के रखिए कि जो भी ईश्वर ने अभी भी दिया है हम उसमें भी बहुत खुश हैं, ग्रैटिट्यूड रखिए थोड़ा, और बार बार रिपीट मत कीजिए कभी भी अपने मुंह से अपने बारे में कुछ भी नेगेटिव मत बोलिए। अब नेगेटिव बोलने से क्या होता है कि वो एक तरीके से बार बार हम जो चीज़ बोलते हैं वो मंत्र बन जाती है, और अगर आप किसी भी चीज़ को रिपीट करेंगे, उसको मंत्र की तो उच्चारण करेंगे, तो वो क्या होती है, यूनिवर्स के अंदर वो वाइब्रेशंस क्रिएट करती है उसी तरीके से। और जब आप उस तरीके की ऊर्जा, उस तरीके की वाइब्रेशंस क्रिएट करते हैं तो यूनिवर्स उसी तरीके के लोग, उसी तरीके के हालात आपके आसपास बना देता है। तो चलो हालात मैं मानता हूँ ठीक ना चल रहे हों, लेकिन आप फिर भी अपने बारे में सोचें पॉजिटिव और बोलें भी पॉजिटिव। और मुझे लग रहा है कि आपने ज़्यादा डिटेल्स तो इसके अंदर I think नहीं भेजी हैं, लेकिन नाम के हिसाब से मुझे लग रहा है आपका नेक्स्ट ईयर बहुत बेटर हो जाएगा मुझे लग रहा है, और इस ईयर के एंड से कुछ रिलीफ आना आपको स्टार्ट हो जाएगा। प्लस आप जिस भी इष्ट को मानते हैं दो टाइम उसकी पूजा ज़रूर कीजिए सुबह शाम, तो आपको कहीं ना कहीं देखेंगे आपको अच्छे रिजल्ट्स आने स्टार्ट हो गए हैं, आपको रिलीफ मिलना स्टार्ट हो गया।
निधि ने पूछा है पिछली बार मुझसे, पिछली हमारे लाइव सेशन में कि गौरी शंकर रुद्राक्ष कौन धारण कर सकता है और क्या इसका महत्व हैगा। महत्व देखिए, इसका उन लोगों के लिए ज़्यादा आ जाता है जिनकी लाइफ, मैरिड लाइफ में थोड़ी इंस्टेबिलिटी चल रही होती है। देखिए, अगर आप गौरी शंकर रुद्राक्ष को देखेंगे तो दो रुद्राक्ष इस तरीके से वो जुड़े हुए होते हैं, इस तरीके से शेप होती है उसकी। अब उसमें शिव और पार्वती का वास माना जाता है, इस ऐसी वो अर्धनारीश्वर के रूप का वो स्वरूप माना जाता है, गौरी शंकर रुद्राक्ष होता है। तो गौरी शंकर रुद्राक्ष वो लोग अच्छे से उनको रिजल्ट देता है जो इनकी मैरिड लाइफ में इंस्टेबिलिटी है, वो लोग ये धारण कर सकते हैं। लेकिन जैसे मैं हमेशा समझाता हूँ कि रुद्राक्ष एक बड़ी पवित्र चीज़ है, बड़ी पावन चीज़ है, उसको पहनने के लिए, उससे लाभ लेने के लिए आपको कुछ अनुशासन का पालन करना पड़ता है, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करने पड़ते हैं लाइफ में। जब तक आप वो रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं फॉलो करेंगे तब तक वो आपको अच्छा रिजल्ट नहीं देगा। और यदि आपका सात्विक आहार आप नहीं लेते, सात्विक आचरण नहीं करते अपना, तो वो आपको नुकसान भी दे सकती है चीज़, क्योंकि प्लस और माइनस की तार अगर आप जोड़ेंगे इस तरीके से तो शॉर्ट सर्किट होगा, स्पार्क ही होगी वहाँ पे। तो अगर आप सारे उसके रिलेटेड जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं आप वो पूछ भी सकते हैं, आप कॉल करके हमें, मैं आपको डिटेल में बता जानकारी दे दूंगा उसकी। तो अगर आप उसको धारण करेंगे तो निश्चित ही आपको अच्छा रिजल्ट देगा वो। अनिरुद्ध ने डी सेवन चार्ट के बारे में इंफॉर्मेशन मांगी है कि डी सेवन चार्ट कैसे रीड किया जाता है और किस लिए रीड किया जाता है। देखिए, डी सेवन चार्ट ये सूक्ष्म कुंडलियों में से आता है, डिविजनल चार्ट भी बोलते हैं इसको। और डी सेवन चार्ट का अध्ययन करने के लिए पहले तो आपको मेन देखिए, पहले एस्ट्रोलॉजी की मेन ज्ञान होना ज़रूरी है। उसके बाद जब आपको मेन कुंडली, लग्न कुंडली, चंद्र कुंडली, ये सारी नवांश वगैरह देखने आ जाएँ तो आप डिविजनल चार्ट्स में आगे आते हैं। और डी सेवन चार्ट बेसिकली संतान के लिए रीड किया जाता है, संतान के लिए उसका विश्लेषण करते हैं और उस इंसान की कैसी संतान होगी, कितनी संतान हो सकती हैं और कैसा उसको सुख रहेगा, उस हिसाब से उसमें आ, सारी एनालिसिस हम निकाल सकते हैं उसमें। और डी सेवन चार्ट जब आप रीड करेंगे तो उसमें आपको बेसिकली पहले लग्नेश का भी देखना पड़ेगा, लग्नेश की स्थिति क्या है, और लग्नेश की स्थिति के बाद आपको फिफ्थ के लॉर्ड की भी उसमें सिचुएशन देखनी पड़ेगी। फिफ्थ की लॉर्ड की, और फिफ्थ और सेवन्थ का भी वहाँ पे संबंध कुछ देखते हैं उसमें, तो वो काफ़ी गहन अध्ययन है उसका। तो वो मैं आपको, आप मुझे कॉल करेंगे तो मैं डिटेल में समझा दूंगा, इतने छोटे सेशन में पॉसिबल नहीं होगा। तो बेसिकली ये संतान की एनालिसिस इस तरीके से की जाएगी और आपको कारक ग्रह वहाँ पे देखने पड़ेंगे, उनकी पोजीशन क्या है, किससे युति है, किसकी उस पर दृष्टि पड़ रही है, अच्छी दृष्टि पड़ रही है कि बुरी दृष्टि पड़ रही है, क्रूर ग्रहों की दृष्टि ज़्यादा है कि अच्छे ग्रहों की दृष्टि ज़्यादा है, और ओवर ओवरऑल क्या उसमें योग बन रहे हैं। अगर अच्छे योग बन रहे हैं तो डेफिनेटली उसमें अच्छा रिजल्ट आएगा। तो इस तरीके से उसका विश्लेषण किया जाता है।
स्टेला एंथनी ने पूछा है, क्या कुंभ राशि वाले भी एमेथिस्ट पहन सकते हैं? देखिए, एमेथिस्ट एक हीलिंग स्टोन में आता है, कटेला भी बोलते हैं इसको, जमुनिया के नाम से भी प्रसिद्ध है। इस पर हमने Videos बना रखे हैं तो आप उसको देख सकते हैं। और क्योंकि ये हीलिंग स्टोन की प्रजाति में आता है, हीलिंग स्टोन माना जाता है और काफ़ी क्रॉनिक डिजीज़ में भी उससे हील होने में हेल्प करता है हमें, तो आप निश्चय ही इसको डालेंगे तो आपको ये ज़रूर आपको अच्छे रिजल्ट्स प्रदान करेगा। प्लस शनि का ये नीलम का उपरत्न माना जाता है और शनि के कुप्रभावों को भी ये दूर करता है, तो निश्चित ही अगर आप पहनेंगे और कुंभ राशि आई थिंक आ रही है इसकी नाम के हिसाब से आपकी, तो आप इसको डाल सकते हैं। शौन राशि वाले रूबी। धैर्य इंगले जी का सवाल है, क्या शनि राशि वाले रूबी, धनु राशि वाले जातक रूबी डाल सकते हैं कि नहीं, धारण कर सकते हैं कि नहीं? देखिए, राशि के हिसाब से मैं आज भी बोलूँगा, कई लोग राशियों के हिसाब से रत्न बनाते हैं जो कि गलत है। आपको किसी को भी स्टोन पहनाने के लिए रत्न का परामर्श परामर्श देने से पहले आपको उसकी कुंडली का पूरा गहनता के साथ विश्लेषण करना पड़ेगा कि बेसिकली लग्नेश की पोजीशन, पंचमेश की पोजीशन, चतुर्थेश की पोजीशन और नवमेश की पोजीशन, ये सारी चेक करनी पड़ती हैं। दशमेश का भी आप देख सकते हैं, लाभेश का भी देख सकते हैं, लेकिन फिर उनकी सारी परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशंस, क्या प्लानिटरी पोजीशन है, किस किस ग्रहों के साथ युति है, किन की दृष्टि पड़ रही है, कौन सी राशि में नीच की है कि उच्च में है कि स्वराशि में, सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं। तो आप किसी एक्सपर्ट से ही सलाह लेके उसको धारण कीजिएगा। साहिब शिल्पी हमारा एक कॉल का नंबर पूछ रहे हैं। शिल्पी जी आप एक काम कीजिएगा, हमारे पेज को लाइक कीजिएगा, उसमें हमारी सारी डिटेल डिटेल्स दे रखी है, उसमें मेरा नंबर भी होगा, तो आप उसमें कॉल करके कंसल्टेशन ले सकते हैं हमसे। गुरदीप जी ने माछ मणि के बारे में पूछना चाहा कि कब ये पहनते हैं, क्या ये होती है और कहाँ से मिल जाएगी उनको ये। देखिए, कुछ जैविक मणियों की श्रेणी में माछ मणि भी आती है और ये रत्न नहीं होते बेसिकली, ये मणियाँ होती हैं, ये जीवों में से निकलती हैं कई चीज़ें, तो उसी श्रेणी में आती है। और क्योंकि इसमें कुछ जीवों का सूक्ष्म तत्व होता है उसके अंदर, तो ऐसा उसका गुणधर्म बन जाता है कि मानव जाति के लिए हमेशा वो कल्याणकारी सिद्ध होती हैं। तो इसी में से, इसी श्रेणी में ये मीन मुक्ता आती है, जिसको माछमणि भी बोलते हैं, और ये चंद्रमा के दोषों को दूर करने के लिए विशेषकर लाभदायक सिद्ध होती है। खासकर अगर केंद्रुम दोष हो या चंद्रमा और केतु का ग्रहण योग बन रहा हो या चंद्रमा राहु से पीड़ित हो, शनि से पीड़ित हो, ये सारे जो चंद्रमा के बुरे रिजल्ट्स हैं उसको काबू करने के लिए ये बहुत ही लाभदायक सिद्ध होती है। प्लस डिप्रेशन के भी जो पेशेंट्स हैं या मरीज़ हैं उनके लिए बड़ी ज़बरदस्त ये काम करती है। इमोशनल स्टेबिलिटी किसी को नहीं है, मेंटल स्टेबिलिटी नहीं हो रही, नींद नहीं आना, तो इसमें विशेषकर लाभदायक होती है। और जिन बच्चों को भी बुरे सपने आ रहे हैं काफ़ी, तो उनको भी ये बड़ी जल्दी रिलीफ देती है। और अगर किसी को मान लीजिए क्रॉनिक डिजीज़ है, बहुत लंबे टाइम से बीमार पे है वो, तो यदि अगर आप उसको भी डालेंगे तो उसको भी निश्चय ही कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर होगा। और इसको डालने से पहले ये ध्यान ज़रूर रखिएगा आप हमेशा कि इसका पहले शुद्धिकरण प्रॉपर तरीके से, फिर उसकी प्राण प्रतिष्ठा उसके मंत्रों से, उसके बीज मंत्रों के द्वारा उसको करके फिर उसको धारण कीजिएगा। ऐसे मत धारण कीजिएगा। और ये धारण करने के बाद आप देखेंगे क्योंकि मीन मुक्ता माछमणि ये बहुत स्ट्रॉन्ग और बहुत जल्दी काम करती है, तो ये बड़ी जल्दी आपको लाभ दे देगी और आपको वो फील होना बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। नेहा गर्ग का प्रश्न था कि क्या भूत प्रेत होते हैं? आ, नेहा जी हाँ, भूत प्रेतों का अस्तित्व होता है और अलग आयाम होता है उनका एक, और कई बार ऐसे कुछ विशेष हालात हो जाते हैं जिसमें वो अपने आप को मैनिफेस्ट कर देते हैं, अपने आप को प्रकट कर देते हैं। तो कई बार ऐसे इंसिडेंट्स, ऐसे प्रूफ मिले हैं कि हाँ भूत प्रेतों का एग्जिस्टेंस होता है, लेकिन वो अलग आयाम में होता है। और मैं तो कहूँगा अच्छा ही अगर किसी का उनसे पाला ना पड़े। और आप ज़रूर शरीर पे हमेशा कुछ ना कुछ, सबको बोलता हूँ मैं, पवित्र चीज़ ज़रूर धारण करके रखें जिससे इन नेगेटिव एंटिटी से आप हमेशा बचे रहें। नमस्कार सीमा जी, धन्यवाद आपका बहुत बहुत। जेमस्टोन्स किस सिद्धांत पे काम करते हैं, अनीशा जी ने प्रश्न पूछा था मुझसे। और देखिए जेमस्टोन्स जो रत्न होते हैं बेसिकली, मैंने जो डीप स्टडी करी है मुझे दो चीज़ें समझ आई हमेशा कि पहला तो ये कलर थेरेपी पे काम करती है और दूसरा ये प्लेसिबो इफेक्ट पे काम करती है। तो जितने भी ये रत्न सारे अगर आप धारण करते हैं तो उसमें कलर थेरेपी और प्लेसिबो इफेक्ट का सिद्धांत वहाँ पर लगता है। अब ये प्लेसिबो इफेक्ट क्या है तो उसके बारे में मैं थोड़ी जानकारी दे दूँ आपको कि नासा जो कि अमेरिकन एजेंसी है एक, उसने एक बार रिसर्च करी और 10 मलेरिया के पेशेंट्स लिए उन्होंने, और उन 10 मलेरिया के पेशेंट्स को ऐसा बताया कि हम आपको मलेरिया की दवाई दे रहे हैं, लेकिन शुगर पिल्स दे दी उनको, और उनको ऐसा ही भान होता रहा कि वो उन्होंने दवा ले ली है। और 10 में से आश्चर्यचकित लोग हो गए देख के कि 10 में से 8 पेशेंट एकदम ठीक हो गए। तो उन्होंने ये सोचा, उन्होंने देखा, उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि ये ऐसा कैसे हो गया, और निष्कर्ष पे ये पहुँचे कि हमारा जो अवचेतन मन होता है, जिसको हम सबकॉन्शियस माइंड बोलते हैं, अगर उसको समझ आ जाए, अगर उसको सेटिस्फेक्शन हो जाए कि हाँ मैंने अपने लिए कुछ अच्छा कर लिया है, मेरे साथ अच्छा हो रहा है, तो सबकॉन्शियस माइंड जो कि बहुत पावरफुल होता है, हमारे माइंड का वो हिस्सा होता है जिसके बारे में हमें जानकारी नहीं होती, लेकिन वो सक्रिय कभी-कभी होना स्टार्ट हो जाता है। तो उसकी जब कमांड हमारी बॉडी को या हमारे माइंड को जाती है तो हमारा बॉडी ऑटोमेटिक हीलिंग में स्टार्ट हो जाता है। तो ये सबकॉन्शियस माइंड पे काम करता है, जिसको प्लेसिबो इफेक्ट बोलते हैं यहाँ पे हम। प्लस कलर थेरेपी के बारे में भी यहाँ पे मैं बताता हूँ आपको कलर थेरेपी बेसिकली चक्र हीलिंग एक तरीके से बोल सकते हैं हम उसको। हमारे शरीर में जैसे कि मैं बता, हमेशा बताता हूँ, सात चक्र होते हैं सूक्ष्म शरीर के अंदर, और उन सातों शरीर सातों चक्रों के अंदर अगर कभी कोई ब्लॉकेज आ जाए या कोई नेगेटिव एनर्जी कैच कर जाए या कोई हमारा इमोशन अनएक्सप्रेस्ड रह जाए तो उन चक्रों में ब्लॉकेज आ सकती है। खासकर अनाहत मैंने देखा और मणिपुर चक्र काफ़ी लोगों का ब्लॉक होता है, और यदि सहस्रा किसी का ब्लॉक हो गया तो वो मंदबुद्धि इंसान हो जाता है। ऐसी आज्ञा चक्र जिसका ज़्यादा एक्टिव रहता है तो वो लोग इनलाइटेंड बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इसी तरीके से अगर किसी एक चक्र में, जैसे अनाहत चक्र में या मणिपुर चक्र में मैं लेता हूँ एग्जांपल, अगर मणिपुर चक्र में किसी को ब्लॉकेज आ गई और उसमें से जो पीले रंग की लाइट निकलती है उसमें ब्लॉकेज आ जाती है, और जब ये सातों चक्रों में से लाइट निकलती है अलग अलग रंग की, तो इससे हमारा एक आभा मंडल बनता है जिसको हम ऑरा बोलते हैं। तो मणिपुर का जैसे मैं एग्जांपल ले रहा था मणिपुर चक्र का, तो अगर इसमें ब्लॉकेज आ गई तो ये हमारे पेट को रूल करता है, डाइजेस्ट डाइजेस्टिव सिस्टम को पूरा रूल करता है और हमारी पाचन क्रिया पूरी इस पर निर्भर करती है। तो मणिपुर की अगर ब्लॉकेज हो गई तो उस इंसान की पाचन जो क्रिया पूरी बिगड़ जाएगी, उसको लिवर की प्रॉब्लम होती है, स्प्लीन से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, डाइजेशन से और रिलेटेड जितना डाइजेस्टिव सिस्टम है किसी अंग उसमें से कोई बिगड़ सकता है। और फिर अगर ऐसा कुछ समझ आता है तो कि किसी का मणिपुर चक्र बिगड़ा हुआ है, प्लस कुंडली की भी वहाँ पर अगर हम ज़रूर हेल्प लेते हैं तो उसको हम कुछ पीले रंग का रत्न जैसे पुखराज है वो डाल सकते हैं। और फिर क्या होता है कि उस पीले रत्न के ऊपर जैसी सनलाइट या कोई लाइट पड़ती है तो वो उस लाइट को येलो लाइट में कन्वर्ट करके बॉडी के ऑरा में वापस डाल देता है। तो जो डेफिशिएंसी होती है, जो ब्लॉकेज होती है, वो दूर हो जाती है। तो इस तरीके से कलर थेरेपी पे ये चीज़ें काम करती हैं और प्लेसिबो इफेक्ट पे भी काम करते हैं। तो रत्नों का वाकई में विज्ञान है, साइंस है पूरी, मैंने समझा दिया है। और कुछ रत्न बड़े विशेष होते हैं जो बहुत स्ट्रांगली काम करते हैं, जिनमें से मैं जैसे पैसे के लिए मैं हमेशा बोलता हूँ आप पेरीडॉट डालें, जिसको मनी स्टोन भी बोलते हैं। अगर पैसों का अभाव है आपकी लाइफ में तो मनी स्टोन एक ऐसा स्टोन है जो उस पैसे को मैनिफेस्ट करने में बड़ी उसके अंदर असीम शक्ति होती है। और प्लस इमोशनल इंस्टेबिलिटी भी है तो वहाँ भी पेरीडॉट, ऑनेक्स या एमरल्ड पन्ना, ये बहुत अच्छे काम करते हैं वहाँ पर। हरी तुरमली भी आप डाल सकते हैं। तो अलग अलग स्टोन्स का अलग अलग इफेक्ट आता है, लेकिन देखना पड़ता है उस इंसान की क्या उसकी बॉडी लैंग्वेज क्या है, उसकी बॉडी की, उसकी फिजिकल बॉडी की उसकी क्या, उसकी स्टेट क्या है एग्जैक्टली, कितनी हेल्दी स्टेट में है या अनहेल्दी स्टेट में है, और उस इंसान का मेंटल लेवल और अवेयरनेस कितनी ज़्यादा है। तो उसको देख के, उस सारी चीज़ें देखने के बाद ही एक एक्सपर्ट होता है वो किसी को रत्न रेकमेंड करता है। तो ऐसी रत्न नहीं पहने जाते, कई बार उल्टा भी पड़ जाता है। और अक्सर कुछ चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ, जैसे आप देख सकते हैं, जैसे किसी की जन्म कुंडली नहीं है लेकिन वो इंसान अगर बहुत कमज़ोर है, उसको हमेशा आलस भी आता है और ऐसे लगता है बटन टूट रहा है, बॉडी में उसके एनर्जी नहीं है, तो ऐसे जो जातक है वो मूंगा डाल सकते हैं। तो मूंगा डालने से देखेंगे उस उनको बहुत एकदम से उनके अंदर एक असीम शक्ति का प्रवाह पैदा हो गया है और उस एकदम से वो एक बहुत बॉडी को स्ट्रांग भी फील करने लग जाते हैं, मेंटली भी अपने आप को अच्छा और स्ट्रांग फील करते हैं। तो मूंगा इस तरीके की दिक्कतों में चलता है। और ऐसे अगर किसी को गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है, गर्म तासीर की बॉडी है, तासीर भी देखनी पड़ती है बॉडी की क्या उस इंसान की, किस तरीके से बात कर रहा है वो, अगर तेज़ी से बात कर रहा है तो गर्म, प्लस उसका अगर हाथ पकड़ के जब हम पामिस्ट्री के लिए हाथ पकड़ते हैं तो उसमें भी उस पता चल जाता है अगर गर्म हाथ है तो वो गर्म तासीर है। तो इस तरीके के लोग फिर मोती डालते हैं। ऐसी ठंडी तासीर के लोगों को आप मूंगा डाल सकते हैं, लेकिन अगर जन्म कुंडली है तो उसका पहले विश्लेषण आप ज़रूर करवा लें। नमस्कार सीमा गर्ग जी। विश्वजीत का सवाल था पिछले सेशन में कि वो मूंगा ही डालना चाहते हैं और कौन सा मूंगा डालें, लेकिन उनकी डेट ऑफ बर्थ वगैरह नहीं है। देखिए विश्वजीत जी, मैं अभी जैसे बता ही चुका हूँ मूंगे के बारे में और आपने सुन भी लिया होगा वो। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, मूंगा आप जब भी लें तो तिकोना मूंगा लेने की कोशिश कीजिए, ये मूंगे की बहुत हाई क्वालिटी होती है। नमस्कार श्रेया जी। और इस हाई क्वालिटी को आप पहन सकते हैं और इससे आपको काफ़ी विशेष लाभ मिलेगा, जो जो चीज़ें मैंने बताई हैं उस चीज़ के अंदर। और अगर तिकोना मूंगा थोड़ा महंगा आता है तो उस अगर वो ना ले सकें तो आप कैप्सूल भी डाल सकते हैं। और मूंगा की जो सब्सटीट्यूट स्टोन है वो लाल अकीक भी आता है, अकीक कंपैरेटिवली बहुत सस्ता होता है तो वो भी उतना ही हेल्प देगा आपको, तो आप उसको डाल सकते हैं। अ, सीमा गर्ग जी, एक्चुअली आपने रिलेशनशिप का कुछ पूछा है, लेकिन आपने दोनों की मुझे जैसे डिटेल्स दे दी हस्बैंड वाइफ की, तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा क्योंकि ये इसमें बहुत टाइम लगता है तो इस सेशन में पॉसिबल नहीं हुआ, आप मुझे डायरेक्ट कॉल कर लीजिएगा, तो उसमें मैं प्रॉपर फिर इसमें ये फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स का हम सेशन देते हैं इसके अंदर, तो उसमें मैं सारे गुण मिलान करने के बा-, बाद ही बता पाऊँगा कि क्या प्रॉब्लम है और उसका फिर हम क्या सोल्यूशन दे सकते हैं। दो ज़रा यार। नमस्कार ऋचा जी, नमस्कार पल्लवी जी। ये पल्लवी जी का मैसेज मैं पूरा देख नहीं पा रहा।
नमस्कार वंदना जी, आ, मैं व्यूअर्स से एक रिक्वेस्ट करूंगा, आज हो सकता है मैं आ, कुछ प्रश्न का जवाब ना दे पाऊँ समय के अभाव की वजह से, या शायद थोड़ा कई चीज़ों में प्रेडिक्ट करने के लिए टाइम भी लगता है, लेकिन हमारे नेक्स्ट सेशन में उनका मैं ज़रूर जवाब दे देता हूँ। तो आप मैसेज ड्रॉप रखिएगा और अपने टाइमलाइन पे प्लीज़ ज़रूर शेयर कीजिए इस सेशन को, क्योंकि मैं चाहता हूँ जितने लोगों का अच्छा हो जाए, भला हो जाए तो बहुत ही अच्छा है, और सारे ही इस चीज़ का लाभ उठाएँ तो इससे अच्छी कोई बात ही नहीं होगी। तो अपने टाइमलाइन पे प्लीज़ ज़रूर शेयर कीजिए। कई लोग पूछ लेते हैं मुझसे, लेकिन अपनी वो टाइमलाइन पे शेयर करना भूल जाते हैं शायद, तो मैं उनके लिए रिमाइंडर दे रहा हूँ, अपने टाइमलाइन पर इस सेशन को ज़रूर शेयर कीजिए। प्लस हमारा यूट्यूब चैनल है nakshatra13byastroravishankar, nakshatra13byastroravishankar, उस पर जाकर आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, तो उसमें भी हमारी लाइव स्ट्रीमिंग होती है। प्लस टाइम टाइम पे काफ़ी मोटिवेशनल Videos उस पर अपलोड होते हैं और ज्योतिष से संबंधित भी Videos उस पर मैं अपलोड करता जाता हूँ। Place of birth Pallavi Mukherjee, नमस्कार, आपका मुझे शायद प्लेस ऑफ बर्थ नहीं मिला तो पूरी डिटेल चाहिए होंगी, तो आप मैसेज ड्रॉप कर दीजिए, मैं इसका आपको जवाब या तो मैसेज के थ्रू ही दे दूंगा, नहीं तो फिर मैं आपको नेक्स्ट लाइव स्ट्रीम जब भी होगी हमारी उसमें मैं दे दूंगा आपको। और सबसे मेरे आग्रह है कि जब भी आप अपनी डिटेल्स लिखें तो उसमें date of birth, place of birth, time of birth, ये तीन चीज़ें, प्लस जो भी आप अपना रेलेवेंट प्रश्न पूछना चाहते हैं वो, और अपनी टाइमलाइन पे इस सेशन को ज़रूर शेयर कीजिए। तो आप ये सारी चीज़ें करने के बाद फिर आप पुटअप कीजिए, क्योंकि अगर अधूरी मेरे को इन्फॉर्मेशन आती है तो उसकी फिर एनालिसिस, उसका विश्लेषण हो नहीं पाता है यहाँ पे। पल्लवी मुखर्जी का आगरा। पल्लवी मुखर्जी, मैं आपका प्रश्न अभी ले रहा हूँ क्योंकि आई थिंक आपको प्लेस ऑफ बर्थ आपने बता ही दिया है, आगरा है। सेवन फोर्टी फाइव ए एम है।
पल्लवी जी, आपकी जन्म कुंडली जैसे मैंने बनाई और उसका विश्लेषण कर रहा हूँ मैं, जैसे देख रहा हूँ, और जन्म कुंडली आपकी अच्छी है, लेकिन बारहवें स्थान में ग्रहण योग लगा हुआ है, सूर्य राहु की पोजीशन इकट्ठी आ रही है, पितृदोष भी का भी कारक माना जाता है, तो आप पितृदोष का ज़रूर निवारण करवाएं अपना। और नाम राशि तो देखिए आपकी कन्या जैसे, लेकिन आपकी इसमें मिथुन राशि आ रही है, चंद्रमा की जो पोजीशन है मिथुन राशि में है। और आने वाले टाइम के बारे में थोड़ा मैं आपको ब्रीफिंग कर देता हूँ। आगे का भी टाइम देखिए मुझे आपका अच्छा ही नज़र आ रहा है। और फ्यूचर के बारे में आपने कुछ स्पेसिफिक चीज़ तो नहीं पूछी, लेकिन ओवरऑल एनालिसिस क्योंकि कुंडली की अच्छी है तो ये कुंडली आ, मुझे तो योग कारक नज़र आती है। और एक ज़रूर काम ज़रूर कीजिए, आप जिस भी इष्ट को मानते हैं दिन में दो बार उसकी आराधना ज़रूर कीजिए, क्योंकि हम गलती क्या करते हैं कि देखिए एक मोबाइल को भी डेली अगर आप चार्ज करते हैं, क्योंकि क्या है कि मोबाइल मोबाइल की बैटरी डेली डाउन हो जाती है, तो ऐसे ही हमारी बैटरी भी डाउन हो जाती है, तो we also need to be connected with a power house. तो इसीलिए हम कोई इष्ट बनाते हैं, चाहे मैं ये नहीं कह रहा किसी को किसको बनाया, जिस भी जिसको भी मानते हैं, जो भी आपके मन में उस इष्ट को आप धारण करें और अपनी भक्ति फोकस वहीं करें, और दो बार आप ज़रूर सुबह शाम आप उनकी आराधना करें, तो कुछ ना कुछ आप देखेंगे आपकी लाइफ में बेटर होता जा रहा है और आगे के रास्ते खुलते जा रहे हैं। प्लस आपकी जो विजन है, जो देखने की पावर आगे की कॉन्सिक्वेंसेस कॉन्सिक्वेंसेस जो समझ नहीं आते अभी, वो उस चीज़ की उसको समझने की पावर आपकी काफ़ी ज़्यादा बढ़ती जाएगी। तो आप और एक काम आप कर सकते हैं, आप ओपल यदि धारण कर लें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और मेन स्टोन तो वैसे देखो डायमंड है, लेकिन डायमंड क्योंकि बहुत महंगा होता है और तो उसके जगह आप ओपल भी धारण कर सकते हैं। और यदि आप कैम्फर यानी कि जो देसी कपूर आता है उसका लंप ले लेना छोटा एक, शुक्रवार के दिन उसको सफ़ेद कपड़े में बांध के अपने पास हमेशा रखें उसको, और शुक्रवार को जैसे ही इसको धारण करेंगे तो आप देखेंगे आपको आपकी हेल्थ में, आपकी मेंटल स्टेबिलिटी में, प्लस आगे आपको फ्यूचर में अच्छी अच्छी चीज़ें नज़र आनी स्टार्ट हो गई हैं। नमस्कार। अबोर स्पेलिंग यही है इसके। मनप्रीत कौर का प्रश्न ले रहा हूँ। नमस्कार आपका मैं अब, और डेट ऑफ बर्थ आपकी प्रश्न मैरिज के बारे में है, दो मिनट दीजिए मुझे। तेईस नवंबर जिस जिसके मैं देखिए प्रश्न का जवाब दे रहा हूँ और बड़े दिल से दे रहा हूँ, तो आप अपने टाइमलाइन पे ज़रूर शेयर कीजिए। कई लोग सब कुछ पूछ लेते हैं लेकिन अपनी टाइमलाइन पे उसको नहीं शेयर करते। हो सके तो आगे ग्रुप्स में भी शेयर कीजिए अगर आपको समझ आया, अगर आपको अच्छा लगे तो ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा। मनप्रीत जी, मैरिज से रिलेटेड एक चीज़ ध्यान रखिएगा, क्योंकि कुंडली में जुपिटर नीच का आ रहा है, बृहस्पति नीच का आ रहा है, तो बृहस्पति का आप ज़रूर उपाय करें और विष्णु सहस्त्रनाम का अगर आप पाठ कर सकते हैं। और सिख धर्म के हिसाब से यदि मैं आपको इसका उपाय बताता हूँ तो आप अपने गुरुद्वारे में जाके किसी पीली वस्तु का आप दान कर सकते हैं गुरुवार के दिन, और यदि आप ऐसा करेंगे तो आपको निश्चय ही अच्छे रिजल्ट्स आना स्टार्ट हो जाएंगे आगे भी। और टाइम का यदि मैं आपका विश्लेषण यहाँ पे करता हूँ तो अभी देखिए फाइनेंशियल पोजीशन भी कुछ ज़्यादा अच्छी नज़र नहीं आ रही, क्योंकि राहु की अंतर्दशा यहाँ चल रही है यहाँ पे, और हो सकता है कुछ मेंटल इंस्टेबिलिटी भी किसी चीज़ की वजह से हो रही हो। डिटेल्स में मैं आपको बता दूंगा, लेकिन उसके लिए आप फिर एक बार आप कॉल कर लीजिएगा, सारी चीज़ें यहाँ पे नहीं पॉसिबल हो पाएंगी। लेकिन 2022 के बाद वो भी मार्च तक दिख रहा है मुझे समय, फिर वहाँ उसके बाद काफ़ी अच्छा होना स्टार्ट हो जाएगा। एक राहु का उपाय ज़रूर कर लीजिएगा, आप गोधन अर्क ला के उसको नहाने के पानी में अपना डालिएगा, और अगर यदि सरस्वती चालीसा का पाठ आप सुबह रोज़ कर सकते हैं तो उसको आप ज़रूर अपनी जो दैनिक आपकी पूजा उसमें ऐड कर लीजिए। नमस्कार। संतोष कुमार जी नमस्कार। आ, मेरा प्रश्न आपके पास आ गया है और आपको जो भी प्रॉब्लम हो गई है आप मुझे वन टू वन कॉल कर सकते हैं, और हमारे नंबर्स दे रखे हैं हम, आ, हमारे फेसबुक पेज पे, हमारे चैनल पे भी है, आप वहाँ से ले सकते हैं इसको। तो आप मुझे कॉल कर लीजिएगा और जो भी निदान मुझसे बन पड़ेगा मैं कोशिश करूँगा आपकी हेल्प करने की ज़रूर। नमस्कार। नमस्कार रिचा डल जी, आ, आपका प्रश्न ले रहा हूँ मैं अभी यहाँ पे, मुझे दो मिनट दीजिए।
Is it Haryana, Punjab?
Chandigarh Chandigarh.
Richa, आप पाँच शनिवार लगातार कच्चे कोयले अपने हाथ से चलते हुए पानी में जिस तरफ पानी का प्रवाह हो आप अपने हाथ से बहाएं और ऐसी आप उसमें अपना ऐसा भाव दीजिए कि हे राहु देव, आप जो मुझ पर कुपित हैं, जिस वजह से मेरी हेल्थ डाउन हो रही है, आप शांत हो जाएं। तो इस तरीके से आप कीजिए इसको। और पाँच शनिवार ये कंजिक्यूटिवली लगातार आपको करना होगा, ब्रेक नहीं होना चाहिए इसके अंदर, ध्यान रखिएगा। और अगर आपसे वो पॉसिबल ना हो तो एक सिंपल सा आसान सा उपाय मैं जो सबको बताता हूँ राहु के लिए और जो बड़ा कारगर है और हमेशा काम करता है, सरस्वती चालीसा आप डेली सुबह पढ़नी स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि राहु का पहला अटैक देखिए सर्प के ऊपर होता है, ध्यान रख लीजिएगा। दूसरा पेट संबंधित रोग भी आपकी कुंडली में आ रहा है, तो ये दो चीज़ें हो सकती है, मेंटली कुछ प्रॉब्लम कभी हो सकती है, डिप्रेशन में जा सकते हो या पेट संबंधित रोग आ सकते हैं, तो इन दोनों चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा आपको। और आपकी कुंडली में इस तरीके का योगा अगर कुछ बीमारी होती है तो कई बार डायग्नोज करने में उसमें दिक्कत आती होगी आपको ज़रूर। तो अपनी हेल्थ की अच्छी स्टेबिलिटी के लिए एक काम और कर सकते हैं, आप पुखराज ज़रूर धारण कर लीजिए, पीला पुखराज धारण करना है इसको, गुरुवार के दिन इसको धारण करना है आपने। और आप सरस्वती चालीसा दिन सुबह ज़रूर पढ़ें, नित्य कर्म कर लीजिए। और गोधन अर्क ले आइएगा, उसको अपने नहाने के पानी में एक या दो ढक्कन डालना नहाने से पहले और उसी से स्नान कीजिए, आपको बहुत बेटर रिजल्ट्स आने स्टार्ट हो जाएंगे। और आयुर्वेद का आप ज़रूर हेल्प लीजिए, आयुर्वेद की मेडिसिन से आपकी बॉडी में हंड्रेड परसेंट हीलिंग बेटर होगी। और आंवला ज़रूर लीजिए, आंवले में भगवान विष्णु का भी वास माना जाता है, तो आंवले का प्रयोग अपनी बॉडी के लिए आप करो, आपको निश्चित ही मैं बता रहा हूँ बहुत अच्छा फ़र्क आएगा और बहुत अच्छे रिजल्ट्स एकदम से आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो आंवला मैं सबको बोलता हूँ विटामिन सी होता है, एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं, भगवान विष्णु का उसमें वास माना जाता है, तो ये निश्चित ही सबके लिए लाभदायक है, तो इसको आप इसका सेवन ज़रूर कीजिए। और क्योंकि कुंडली में देखिए ग्रहण योगा सातवें घर में, तो मैरिज मैरिड लाइफ में भी इंस्टेबिलिटी कुछ ना कुछ रही होगी, तो आप केतु के उपाय हेतु गणेश जी की आरती ज़रूर कीजिए। नमस्कार। कपिल कपूर जी को मेरा नमस्कार।
नमस्कार गीता मनीष शर्मा जी। मैंने देखिए हमारे असिस्टेंट जैसे बता रहे हैं कि बहुत सारे प्रश्न ऐसे आए हैं लेकिन इनकम्प्लीट डिटेल्स हैं, तो मैं उसमें देखिए कुछ नहीं कर पाऊँगा, लेकिन फिर भी मेरी कोशिश ये ज़रूर ऐसी रहती है कि कोई भी अगर कुछ पूछने आया तो मैं उसको खाली ना जाने दूँ। तो आप मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं या मेरा जो डायरेक्ट नंबर है उस पर कॉल करके पूछ सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो एक शॉर्ट सेशन में इतनी चीज़ें नहीं पॉसिबल होती, लेकिन आप जब भी अपनी डिटेल्स दें, जब भी अपने इनपुट्स दें मुझे, तो आप ये ज़रूर ध्यान रखिए वो कंप्लीट हो। उसमें मैं हमेशा बताता हूँ date of birth, time of birth, place of birth, plus जो भी रेलेवेंट प्रश्न है आपका आप पूछना चाह रहे हैं मुझसे, आप उसको ज़रूर लिखें उसके अंदर। तो इस ये पूरी जानकारी देंगे तभी मैं उस चीज़ का जवाब देने की कोशिश कर पाऊँगा। तो ये ध्यान रखिएगा आइंदा से। और जब भी मैं प्रश्न का जवाब दे दूँ या देने चाहें तो देने से पहले आप उसको अपनी इस सेशन को टाइमलाइन पे ज़रूर शेयर करें ताकि काफ़ी लोगों तक ये सेशन पहुंचे। कोई देखिए हम इस चीज़ का चार्ज नहीं लेते, तो लेकिन जितने लोगों का भला हो जाए, मैं तो यही सोचता हूँ, मेरी मंशा तो ऐसी रहती है। प्लस जो नहीं भी कंसल्टेशन पे कर पाते तो उनके लिए भी ये सेशन मैं देता हूँ स्पेशली, और समय का भी साथ में देखिए सदुपयोग हो रहा है, तो आप इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। और क्या है, कुछ कॉमन चीज़ें मैं आज आपको देखिए बता देता हूँ अपनी वाणी को विराम देने से पहले, कि जो अगर आप घर में करेंगे तो आपका घर का माहौल भी अच्छा रहेगा, प्लस आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी। तो ये कुछ छोटी छोटी टिप्स मैं बता रहा हूँ, उसको आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा। घर में एक तो अपने श्यामा तुलसी ज़रूर लगाइए, और ध्यान रखिए जब श्यामा तुलसी लगाएं तो अपने घर का वातावरण और आपके घर का जो भी जहाँ पे भोजन बनता है वहाँ पे तामसिक ना हो, ज़्यादा तामसिक भोजन हो ही ना, वहाँ ना बनता हो। और श्यामा तुलसी जिस घर में लगी रहती है वहाँ के सारे वास्तु दोष दूर हो जाते हैं। प्लस घर में जब आप पोछा लगाते हैं, उस पोछे के पानी में आप उसके अंदर चार चुटकी सेंधा नमक ज़रूर डालिए। जितने भी वास्तु दोष होंगे, अगर कोई नेगेटिव एंटिटी घर के अंदर होगी तो भाग जाएगी वहाँ से, कम्प्लीटली दूर हो जाएगी वहाँ से। तो इस तरीके ये चीज़ आप ज़रूर अपने दिमाग में रखिएगा। तो ये चीज़ आप ये दोनों उपाय करें। और प्लस कोई भी अगर आपके पास पावन जल है, पवित्र जल है, घर में गंगा जल है, उसके छींटे आप हमेशा मारते रहिए। अपनी बॉडी के लिए आंवला ज़रूर लीजिए और तुलसी ज़रूर लीजिए, ताकि बॉडी हमेशा आपकी पवित्र रहे, कोई नेगेटिव एंटिटी की पकड़ में कभी भी ना आए, कोई नेगेटिव एनर्जी की गिरफ्त में कभी भी ना आए वो। तो आप ये उपाय कीजिए। लेकिन संडे को तुलसी जी को हाथ नहीं लगाते, तो ये ध्यान रखिएगा। प्लस उसका पत्ता चबाया नहीं जाता, सिर्फ निगला जाता है। तो ये चीज़ आप ज़रूर कीजिए। कोशिश कीजिए घर जितना साफ़ रहेगा उतना आपको अच्छा लगेगा। खुद को भी, आपके अपने तन को भी, अपने मन को भी, उसको भी स्वच्छ रखने की कोशिश कीजिए। रोज़ नहाइए, प्रतिदिन नहाइए, जब भी आप स्वस्थ हो तो आप देखेंगे आपको बहुत अच्छा रिजल्ट आ रहा है। प्लस घर की साफ़ सफाई का ध्यान हमेशा रखें। घर में कहीं सिलन ना आ रही हो, छत के ऊपर कोई कबाड़ ना पड़ा हो, और नलके टप टप घर में ना करते हो। जिसकी घर में ये चीज़ होती है तो समझ लीजिए वहाँ पर फाइनेंशियल पोजीशन उसकी ख़राब इंसान की होने वाली है। तो ये इंडिकेटर्स होते हैं, ये शगुन शास्त्र में हम इसको, इसमें हम इस, इस चीज़ का विश्लेषण करते हैं। शगुन शास्त्र में सारी चीज़ें समझाई गई हैं, बहुत डिटेल में समझाई गई हैं। तो इस चीज़ का आप विश्लेषण कर सकते हैं। ये हो चुका है क्वेश्चन। आयुष मिश्रा जी नमस्कार, आपका मैं प्रश्न ले रहा हूँ और ये मैं आखिरी प्रश्न ले रहा हूँ आज का, और उसके बाद जिस जिसको जो प्रश्न पूछना है वो हमारे कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हैं, या मेरा पर्सनल नंबर भी मेरे फेसबुक के पेज पे दिया हुआ है, उसको आप लाइक कर लें, वहाँ से नंबर ले लें, तो आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं या डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हैं। कानपुर। आयुष, आपकी कुंडली में आ, कुछ चीज़ें मुझे बेटर नज़र होनी स्टार्ट नज़र आ रही हैं आगे जाके। ये तीन जुलाई 2020 से, तो जुलाई तक मुझे लग रहा है अभी ऐसे ही चलने वाला थोड़ा, लेकिन आप राहु का उपाय ज़रूर कर लीजिएगा। थोड़ी सी जौ लेके काले कपड़े में बांध के शनिवार के दिन उसको अपने घर के किसी भी भारी वस्तु के नीचे उसको दबा दीजिएगा, तो निश्चित ही आपको कुछ ना कुछ आपको इसका अच्छा लाभ मिलेगा, इसका अच्छा रिजल्ट हंड्रेड परसेंट मिलेगा। प्लस दूसरा, क्योंकि वृश्चिक लगन है और मंगलिक भी हो आप, तो गुस्से पे मुझे थोड़ा बोलना, एडवाइस देना पड़ेगा आपके लिए एज अ शुभचिंतक कि आप गुस्से पे थोड़ा काबू रखें, वाटर इंटेक अपना बढ़ाएं, स्पाइसेस, जंक फूड और सॉल्ट इंटेक अपना हमेशा लेस रखें आप, तो निश्चित ही आपको लाभ होगा। जुलाई तक मुझे लग रहा है कुछ अच्छी चीज़ें होनी स्टार्ट हो जाएंगी। आप मीनवाइल राहु का उपाय कीजिए, सरस्वती चालीसा आप ऐड कर सकते हैं साथ में, यदि अगर आप पूजा पाठ में बिलीव करते हैं तो आप सरस्वती चालीसा सुबह डेली पढ़ें उसको। नमस्कार। कौन सा?
जी।
क्वेश्चन क्या है? नमस्कार गीता मनीष शर्मा जी, आपने डिटेल तो लिखी है, आपने क्वेश्चन आई थिंक आप, आपका प्रश्न ही नहीं आया हमारे पास, तो ये इनकम्प्लीट डिटेल्स हैं। तो व्यूअर्स, आज मैं अपनी अब वाणी को यहीं विराम देता हूँ। आप हमारे साथ कनेक्टेड रहिएगा, फेसबुक पेज लाइक कीजिएगा, हमारा यूट्यूब चैनल भी है nakshatra13byastroravishankar, उसको सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और नंबर्स मेरे दे रखे हैं, डायरेक्ट नंबर है मेरा, उस पर कॉल करके आप अपनी कंसल्टेशन भी ले सकते हैं। 40 से 45 मिनट्स का हम टेलीफोनिकली कंसल्टेशन देते हैं, आपको आने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आना चाहते हैं तो मोस्ट वेलकम, उसके लिए आपको पहले अपॉइंटमेंट बुक करनी पड़ेगी। और व्हाट्सएप के भी हमारे नंबर्स हमेशा खुले रहते हैं, तो आप मुझे मैसेज, मेल या कॉल तीनों चीज़ें कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपका सेशन, आज का सेशन आपको सार्थक लगा होगा और अपनी वाणी को मैं यहीं विराम देता हूँ। नमस्कार।